Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 11th standard के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 10 Animal Tissue। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 5 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि इसके पहले के लेक्चर्स में हमने बहुत सारे टाइप के टिश्यूज यानी कि मस्कुलर टिश्यूज भी हमने कंप्लीट किया था। तो आज हमें पांचवें लेक्चर में पढ़ना है और ये हमारा आखिरी लेक्चर होने वाला है। तो वो है दोस्तों, जो टॉपिक हमें आज के दिन पढ़ना है वो है नर्वस टिश्यू। जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि हमारे बॉडी में नर्वस सिस्टम प्रेजेंट होता है, यानी कि नर्व्स प्रेजेंट होते हैं अलग-अलग टाइप्स के, जो कि आपके ब्लड को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने में हेल्प करते हैं, एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में पहुंचाने के लिए हेल्प करते हैं। तो नर्वस टिश्यू एग्जैक्टली क्या होता है, जैसे हम बात करें कि nervous tissue is compose of nerve cells और न्यूरॉन्स, यानी कि नर्वस टिश्यू में नर्वस सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, या फिर न्यूरॉन्स प्रेजेंट होते हैं। ये आपने नाइन्थ में भी पढ़ा होगा कि न्यूरॉन्स क्या होता है, ठीक है, जो कि, अ, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होता है। तो जैसे मैंने आप बात किया अभी न्यूरॉन्स का, तो neuron is the structural and functional unit of nervous system, यानी कि जो मेन जो सिग्नल्स पहुंचाने का जो काम है, यानी कि आपको अभी कुछ बोलना है, कुछ ह-, हरकत करनी है, आपकी हाथ इधर से उधर हिलानी है, कुछ सामान यहाँ से उठा के वहां रखना है, तो जो भी सिग्नल्स आपके ब्रेन आपके हाथों को दे रहा है या फिर जो भी ऑर्गन्स को दे रहा है ना, वो किससे देता है, न्यूरॉन के थ्रू देता है। तो इसका स्ट्रक्चर भी देखेंगे और ये सब चीज़ आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है नाइन्थ या टेंथ में, तो आपको बहुत सारी चीज़ ना याद आ जाएगी इसको पढ़ के, ठीक है, तो ध्यान से देखना। तो जो न्यूरॉन्स होता है, जैसे कि अगर बात करूँ तो ये क्या होता है, it is a impulse generating and impulse conducting unit. यानी इंपल्स का मतलब क्या होता है, एक तरीके से करंट। करंट यानी हमारे बॉडी में एक सिग्नल्स होते हैं जो ब्रेन हमारे हाथ को भेजता है कि यहाँ पे सामान कुछ उठा के यहाँ पे रखना है, तो ब्रेन क्या भेज रहा है, एक तरीके से सिग्नल भेज रहा है। तो वो जो सिग्नल होता है वो करंट के फॉर्म होता है और वही इंपल्स बोला जाता है उसको। तो ये इंपल्स कंडक्टिंग यूनिट भी कहा जाता है। और ये क्या करता है, they bring about the quick communication within the body, यानी कि हमारे बॉडी में जो भी कम्युनिकेशन होता है कि अपना अपना हाथ तो पैर को हिलाना है, अपने दांतों को हिलाना है, अपने माउथ को हिलाना है, या फिर जो भी परफॉर्मेंस हम लोग को एक्सटर्नल तौर पर करना है दोस्तों, ठीक है ना, ये सभी चीज कंट्रोल कौन करता है, ब्रेन करता है। तो उसको प-, कंट्रोल करवाता कौन है, यहाँ पे न्यूरॉन, यानी न्यूरॉन के थ्रू वो इंपल्स जनरेट करके इंपल्स को यहाँ पे भेजा जाता है ताकि क्विक कम्युनिकेशन हो सके। एंड ये क्या करता है, एक तरीके से ये एक वेव को कैरी करता है। जैसे मैंने बोला कि एक इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में लेके जाता है, तो वो हम लोग के बॉडी में क्या होता है कि इलेक्ट्रिक इंपल्स जो है क्रिएट होता है, और वो इंपल्स जो है न्यूरॉन्स के दो जो पार्ट होते हैं, जो मेन जो हिस्से होते हैं न्यूरॉन्स के, एक होता है डेंड्रॉन्स, दूसरा होता है एक्सॉन। अभी आपको डायग्राम में भी दिखाऊंगा डेंड्रॉन और एक्सॉन क्या होता है, और ये आपको याद भी आ जाएगा, ये आपने नाइन्थ में ऑलरेडी पढ़ा हुआ भी है। तो ये क्या करता है, they carry a wave of electric impulse from dendron to axon, and ये क्या करता है, प्रोसेसेस जो है वो न्यूरॉन को कर पाता है। और यही चीज को हम लोग कंडक्टिविटी बोलते हैं, यानी कि जब कोई भी इंपल्स जनरेट होता है तो वो पहले डेंड्रॉन के पास जाता है, डेंड्रॉन से पास होते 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 एक्सॉन के पास जाता है, फिर एक्सॉन से वापस से डेंड्रॉन में आ जाएगा और इसी प्रकार ट्रैवल करते करते जहां से उसको जाना रहेगा, एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन तक जाना रहेगा, वहां से वो जाता है। और यही चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, कंडक्टिविटी बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि न्यूरॉन बेसिकली क्या होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेंगे इसके स्ट्रक्चर की। तो न्यूरॉन जो होता है it is made up of cyton और सेल बॉडी। तो जो मैं आपको डायग्राम बताने की कोशिश कर रहा था, सबसे पहले इसके ऊपर नजर डालते हैं। अगर ये आप डायग्राम ध्यान से जब देखोगे ना दोस्तों, यहाँ पे क्या है, ये पूरा जो स्ट्रक्चर है ये आपका क्या है, न्यूरॉन है, एक पूरा न्यूरॉन है, इस तरह से दिखता है। तो जैसे मैंने बोला इसके दो मेन हिस्से होते हैं, एक होता है सबसे टॉप पे आप देखोगे डेंड्राइट्स, नजर आ रहा है आपको डेंड्राइट्स यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये जो हिस्सा है ये पूरा डेंड्राइट्स है। डेंड्राइट्स के अंदर क्या होता है, यहाँ पे बहुत सारे सेल बॉडीज प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है और ये उसके डेंड्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। और डेंड्रॉन्स के साथ साथ ये जो अंदर का जो हिस्सा है ना न्यूक्लियस का, उसको न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूरोप्लाज्म भी बोलते हैं। एंड डेंड्राइट से जैसे ही पास हो जाएगा जो सिग्नल, वो धीरे धीरे आगे बढ़ेगा और ये जो हिस्सा दिख रहा है आपको ये एक्सॉन है। तो ये एक्सॉन से पास होते होते नोड ऑफ रैनवीर होते हैं, श्वान सेल्स होते हैं। ये सभी चीज ट्वेल्थ में आप डिटेल में पढ़ोगे, लेकिन अभी के लिए आपको फिर बस ये चीज याद रखना है। तो न्यूरॉन की हम लोग बात कर रहे थे, तो न्यूरॉन क्या है, it is made up of cyton या फिर सेल बॉडी। पूरे किससे बना हुआ है, सेल बॉडी से बना हुआ है। और इट कंटेन्स ग्रैनुलर साइटोप्लाज्म। इसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट है, ग्रैनुलर साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है, यानी कि जो साइटोप्लाज्म है वो ग्रेन्स के फॉर्म में प्रेजेंट है और जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूरोप्लाज्म बोलते हैं। तो जैसा कि आप देख भी पा रहे हो यहाँ पे छोटे छोटे ग्रेन जैसे स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई दे रहे होंगे इसके अंदर, और इसी को क्या बोलते हैं दोस्तों, न्यूरोप्लाज्म कहा जाता है। और ये हमारे न्यूक्लियस के अंदर सेंट्रली प्लेस होता है और न्यूक्लियस भी आप देखोगे तो सेंट्रली प्लेस है, यानी कि बीच में प्रेजेंट होता है, ठीक है। और डेंड्रॉन्स क्या होते हैं, ये dendrons are short branch processes, यानी कि आप देखोगे तो एकदम ब्रांचेस जैसा आपको दिखाई देंगे, ठीक है। ऐसा लगता है कि ब्रांचेस निकले हुए यहाँ पे आप देखो तो ये डेंड्रॉन्स क्या होते हैं, ब्रांचेस के शेप में होते हैं और ये फाइन ब्रांचेस होते हैं डेंड्रॉन्स को, और इसी को डेंड्राइट्स कहा जाता है, ठीक है। ये जो छोटे छोटे ब्रांचेस, पतले पतले ब्रांचेस आपको जो दिखाई दे रहे हैं, इसी को क्या बोलते हैं, डेंड्राइट्स। तो ये पूरा का पूरा हिस्सा डेंड्रॉन्स है, उसके छोटे छोटे हिस्से जो है, ब्रांचेस जो है, उसको डेंड्राइट्स कहते हैं। और यही डेंड्राइट्स क्या करते हैं, इंपल्स जो होता है ना, जो ब्रेन आपको सिग्नल भेजा, ठीक है ना, जो भी ऑर्गन तक, तो वो इंपल्स कहां तक लेके जाएगा, इंपल्स को लेगा डेंड्रॉन्स या फिर डेंड्राइट्स, इंपल्स लेके जाएगा साइटॉन तक, तो उसको साइटन तक पहुंचाने का जो काम करता है दोस्तों, ये हमारा डेंड्रॉन्स करता है। क्लियर है? अब बात कर लेंगे कि जो न्यूरॉन्स होता है ना बेसिकली, ये तो आपको समझ में आ गया कि न्यूरॉन्स एग्जैक्टली क्या होता है, स्ट्रक्चर्स किस प्रकार होते हैं, और डिटेल स्ट्रक्चर आपको पढ़ने मिलेगा ट्वेल्थ में, आप एक चैप्टर होगा इसके ऊपर टोटली आपको coordination and control and coordination आपको ट्वेल्थ में एक चैप्टर है वो आपको पढ़ने वहां पे मिल जाएगा। तो अब बात कर रहे थे कि जो न्यूरॉन्स होते हैं ना वो जनरली तीन टाइप के होते हैं। तो neurons are classified into three types. सबसे पहला जो टाइप का न्यूरॉन है उसको बोलते हैं एफेरेंट न्यूरॉन। तो एफेरेंट न्यूरॉन क्या करता है, it carries the impulse from sense organ to the CNS, यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम, यानी कि जो भी ऑर्गन होगा, सेंस ऑर्गन मतलब कुछ भी हो सकता है, आपकी आंखें, नाक हो सकता है, स्किन हो सकता है, आपका जो भी ऑर्गन है, तो वहां से इंपल्स यानी कि जो भी सिग्नल है वहां से उसको सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक पहुंचाने का जो काम कर रहा है, तो वो न्यूरॉन जो काम करेगा उसको बोलेंगे एफेरेंट न्यूरॉन। और यहां पे ऐसे टाइप के न्यूरॉन को सेंसरी न्यूरॉन भी कहते हैं, क्योंकि ये न्यूरॉन क्या करता है, सेंस ऑर्गन से सिग्नल पहुंचाने का काम कर रहा है, इंपल्स पहुंचाने का काम कर रहा है सीएनएस तक। That's why it is also called as the sensory neuron. और ये कहां पाया जाता है, it is found in the dorsal root of spinal cord, यानी कि जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है ना, स्पाइनल कॉर्ड जिसको बोलते हैं, उसके पीछे की तरफ, डोर्सल का मतलब क्या होता है, पीछे की तरफ यहाँ पे पाया जाता है, जिसका नाम है एफेरेंट न्यूरॉन। क्लियर है? तो ये था सबसे पहला टाइप का न्यूरॉन। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट बात करेंगे सेकंड टाइप ऑफ न्यूरॉन जो है, इसका नाम है इफेरेंट न्यूरॉन। तो इफेरेंट न्यूरॉन की अगर बात करें, it carries impulse from CNS, यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से लेके ऑर्गन तक जो पहुंचाने का काम करता है इंपल्स को, वो होता है इफेरेंट न्यूरॉन। तो आपको ये चीज डिफरेंस समझ में आ गया होगा। एफेरेंट क्या कर रहा था, ऑर्गन से लेके, सेंस ऑर्गन से लेके सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक सिग्नल पहुंचा रहा था या फिर इंपल्स पहुंचा रहा था। ये इफेरेंट न्यूरॉन जो है इसका उल्टा करता है, वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से सिग्नल लेता है, इंपल्स लेता है और उसको ऑर्गन्स तक पहुंचाने का काम करता है, इसीलिए उसको क्या बोलते हैं, इफेरेंट न्यूरॉन बोलते हैं। और इसी it is also called as the motor neuron, इसको एक और नाम से जानते हैं मोटर न्यूरॉन, ये आपको याद रखना है। कहां पाया जाता है, it is found in the ventral root of spinal cord. तो जिस प्रकार एफेरेंट न्यूरॉन हमारे पीछे की तरफ पाया जा रहा था स्पाइनल कॉर्ड के, उसी प्रकार स्पाइनल कॉर्ड के आगे की तरफ, वेंट्रल साइड मतलब क्या होता है, आगे की तरफ पाया जाता है हमारा इफरेंट न्यूरॉन। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये दूसरा टाइप का न्यूरॉन भी आपको समझ में आ गया रहेगा। अब चलते हैं हमारे थर्ड टाइप के न्यूरॉन की तरफ, जिसका नाम है यहाँ पे एसोसिएशन न्यूरॉन। तो ये एक तरीके से ना बीच के न्यूरॉन बोलते हैं इसको, ठीक है ना। एसोसिएशन यानी कि दोनों काम कर सकते हैं। तो these are the located between the sensory and motor neuron. जो आपने स्टार्टिंग का पहला न्यूरॉन पढ़ा सेंसरी न्यूरॉन एंड दूसरा जो पढ़ा मोटर न्यूरॉन, ये दोनों के बीच में प्रेजेंट होता है और ये दोनों का परफॉर्म करता है फंक्शंस, प्रोसेसिंग करने का, दोनों को जोड़े रखने का, इंटीग्रेशन करने का, ये सेंसरी इंपल्स को और जो भी मोटर न्यूरॉन है, ये दोनों के बीच में जो एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन जो हो रहा है, या फिर अगर बात करें एक्सचेंज ऑफ एक तरीके से इंपल्स जो हो रहा है ना, तो उसको जनरेट करने का मोटर इंपल्स तक इसका काम है, किसका, एसोसिएशन न्यूरॉन का। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया होगा। तो ये था हमारा तीन टाइप ऑफ न्यूरॉन जो किसके ऊपर डिपेंड था, उसके फंक्शंस के ऊपर डिपेंड था। तो न्यूरॉन्स का ये क्लासिफिकेशन हो गया। वैसे ही अगर बात करें तो based on the number of processes, बहुत सारे अलग अलग प्रोसेस होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया जो साइटॉन भी करता है, न्यूरॉन्स करता है। तो ये जनरली ना तीन टाइप में क्लासीफाई है। तो साइटॉन के प्रोसेस के हिसाब से न्यूरॉन्स अगेन तीन टाइप में डिवाइड होते हैं। तो एक होता है सबसे पहला टाइप की अगर मैं बात करूं जो होता है यूनिपोलर या फिर मोनोपोलर न्यूरॉन। तो ये किसके ऊपर डिपेंड है, साइटॉन के प्रोसेस के ऊपर डिपेंड है। तो यूनिपोलर और मोनोपोलर न्यूरॉन की अगर बात करें, it has a single process, यानी कि ये जो होता है ना साइटॉन से ओरिजिनेट तो हो रहा है लेकिन ये सिर्फ सिंगल प्रोसेस करता है, और दोनों के दोनों जो एक्सॉन है और आपका डेंड्रॉन जो है ये साइडॉन साइटॉन में से निकल के आते हैं एक ही पॉइंट पे, और ये जो इंपल्स है उसको कंडक्ट करते हैं हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक। That's why it is called as the unipolar या फिर मोनोपोलर न्यूरॉन। एग्जांपल्स की अगर हम बात करें तो न्यूरॉन्स जैसे कि डोर्सल रूट गैंग्लियन में प्रेजेंट होता है, आपके स्पाइनल कॉर्ड में एक ऐसा पॉइंट होता है जहां से बहुत सारे न्यूरॉन्स अराइज होते हैं, उसको गैंग्लियन बोलते हैं। तो पीछे की तरफ डोर्सल साइड में जो प्रेजेंट होता है वो यूनिपोलर और मोनोपोलर न्यूरॉन का एग्जाम्पल हो गया। क्लियर है? तो ये था हमारा पहला टाइप का न्यूरॉन ठीक है। सेकंड टाइप की अगर बात करें वो है बायपोलर न्यूरॉन। तो बायपोलर नाम से पता चल जाएगा कि इट हैज टू प्रोसेस, यानी कि इसके पास दो दो प्रोसेस होते हैं। एक सिंगल डेंड्रॉन होता है और एक्सॉन जो होता है ये अपोजिट पोल से यहाँ पे साइटोन की तरफ आते हैं और वो क्या लाते हैं, they bring about the transmission of special sense. जैसे कि बहुत सारे सेंस होते हैं, देखना, साइट मतलब देखना होता है, स्मेल करना, टेस्ट करना, सुनना, हियरिंग करना, ये सभी चीज का जो मैसेज जो लेकर आते हैं, जो एक तरीके से इंफॉर्मेशन लेकर आते हैं, वो कौन लेके आता है, बायपोलर न्यूरॉन लेके आते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे neurons of retina of the eye, यानी कि देखने की जो शक्ति होती है वो कहां से आती है, रेटिना ऑफ द आई से ही आती है। तो ये जो काम करता है ये भी कौन करता है, बायपोलर न्यूरॉन करता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट अगर बात करें जो कि हमारा आखिरी टाइप का न्यूरॉन है जिसका नाम है मल्टीपोलर न्यूरॉन। तो मल्टीपोलर न्यूरॉन क्या होता है, साइटोन जो होता है इसमें स्टार शेप का होता है एंड ये देता है gives out more than two process, यानी कि दो से ज्यादा अगर कोई प्रोसेस कर रहा है साइटोन के अंदर तो ऑब्वियसली उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मल्टीपोलर न्यूरॉन बोलेंगे, क्योंकि एक क्या था, मोनोपोलर था, दो क्या था, बायपोलर था। वैसे यहाँ पे more than one, more than two processes अगर होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, मल्टीपोलर न्यूरॉन बोलेंगे। एंड इसमें क्या होता है, there is only one axon, सिर्फ एक एक्सॉन और रिमेनिंग क्या होते हैं, डेंड्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। और एक्सॉन जो होता है वो इनिशिएट करता है फनल शेप से, एक फनल जैसा शेप होता है, ठीक है, इस प्रकार का एरिया फनल शेप एरिया से बिलोंग करता है और उसको एक्सॉन हिलॉक बोलते हैं। ये चीज आपको याद रखने के लिए है बस खाली कि एक्सॉन जहां से इनिशिएट करता है फनल शेप में उसको एक्सॉन हिलॉक कहते हैं, ये चीज आपको याद रखना है। तो यही था हमारा तीसरा टाइप का मल्टीपोलर न्यूरॉन। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ हमारा जो न्यूरॉन्स का जो भी टॉपिक हमने पढ़ना था दोस्तों यहाँ पे खत्म होता है दोस्तों। एंड तीनों टाइप के neurons and according to the function, according to the type of processing of cyton, ये हमारा जितने भी टाइप के नर्वस टिश्यू थे यहाँ पे न्यूरॉन्स जो थे यहाँ पे खत्म होते हैं। और इसी के साथ दोस्तों हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग को यहाँ पे समझ में आ गया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि हर एक चीज आपको ये चैप्टर में क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए इतना ही खत्म होता है हमारा चैप्टर। तो जल्द मिलेंगे हमारे अगले बायोलॉजी के लेक्चर में जिसमें आपके लिए और एक बेहतरीन न्यू चैप्टर की शुरुआत करेंगे। तो thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूँ कि हर एक चीज आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.